हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो भाई ये जिनका प्रॉब्लम है कि सर जब भी मैं किसी लड़की को देखता हूँ तो मुझे गंदे और अश्लील सपने आने लगते हैं, मैं बहुत ज़्यादा बेचैन हो जाता हूँ। मैं brahmacharya पालन करना चाहता हूँ, मैं ब्रह्मचारी बनना चाहता हूँ, इन सब चीज़ों से दूर होना चाहता हूँ, पर नहीं हो पा रहा। तो मुझे इससे कैसे छुटकारा मिलेगा? मेरी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन दीजिए। मेरे भाई, ये सिर्फ तुम्हारी परेशानी नहीं है, और भी बहुत से भाई हैं जो इस चीज़ में घुसे पड़े हैं। करना तो चाहते हैं brahmacharya पालन, पर कहीं ना कहीं वजह एक ही है, वो है लड़की। लड़की उनके माइंड में से नहीं निकल रही। तो इस वीडियो को मेरे भाई ध्यान से देखना। आज आपकी इस हकीकत से पर्दा उठा के जाऊंगा। जो आप करना चाह रहे हो, जो लड़की को लेकर आपके डिज़ायर्स हैं, आज आप आज मैं इन चीज़ों से पर्दा उठा के जाऊंगा। देखो भाई, ये सब क्या हो रहा है आपके साथ? क्यों आप किसी लड़की से दूर नहीं रह पा रहे? क्यों आपके माइंड में लड़की चल रही है? ये आपकी इच्छाएँ हैं, ये आपके डिज़ायर्स हैं जो ख़त्म नहीं हो रहे। एक फैंटेसी है उस लड़की को लेकर जिसे आप देखते हो। आपको क्यों आते हैं किसी लड़की को देखकर गंदे सपने? क्योंकि आपके माइंड में कोई ना कोई सोच बनती है उस लड़की को लेकर। मान लो आपने कोई मूवी देखी, उस मूवी का आपको सीन बहुत ज़्यादा अच्छा लग गया, बहुत ज़्यादा, और मूवी देखने के बाद भी वो सीन आपके माइंड में छपा रहता है, चलता रहता है, और आप उस चीज़ को रियल में करना चाहते हो पर नहीं कर पाते। और जब आप नहीं कर पाते तो सपनों के ज़रिए वो चीज़ आपकी पूरी होती है। ऐसा ही मेरे भाई लड़की भी है। आप कोई खूबसूरत लड़की देखते हो, उस लड़की को लेकर आपकी बहुत सी इच्छाएं होती हैं जो रियलिटी में पूरी नहीं हो पाती। ऐसा तो नहीं है ना मेरे भाई, आपने किसी लड़की पर नज़र डाली और वो आपकी हो गई, आपकी हमसफ़र बन गई, आपकी गर्लफ्रेंड बन गई। नहीं हो सकता ना ऐसा। तो बस जब ऐसा नहीं हो सकता तो आपकी जो इच्छाएं वो सपनों के ज़रिए पूरी होती हैं, चाहे वो अश्लील सपने हो, चाहे उस लड़की के साथ संभोग करना हो। यही इस तरह के तो डिज़ायर्स हैं आपके, और ज़्यादातर लड़कों के यही डिज़ायर्स हैं। गर्लफ्रेंड बनाओ, प्यार मोहब्बत करो, संभोग करो, क्या मिलेगा मेरे भाई? इस तरह की इच्छा रखकर आपको क्या मिल रहा है पहले ये बताओ। बेचैन हो रहे हो, परेशान ही तो हो रहे हो। और क्या लगता है आपको, अगर आप कोई गर्लफ्रेंड बना लेते हो तो आपको क्या सुकून मिल जाएगा? आपको वो मिल जाएगा जो आप चाहते हो? और अगर मिल भी गया आपको, आपने संभोग कर भी लिया, प्यार मोहब्बत कर भी लिया, तब भी क्या आपको वाकई वो खुशी मिलने वाली है जो आपके लिए बनी है, जो सिर्फ आपकी ही है? नहीं मेरे भाई, पूछो उनसे जो इन चीज़ों में घुसे पड़े हैं, जिनके भी यही डिज़ायर्स थे कि एक गर्लफ्रेंड बनाएंगे, प्यार मोहब्बत करेंगे, उनकी ज़िंदगी में कोई सुकून नहीं है, वो परेशान है मेरे भाई, कुछ भी नहीं मिलने वाला, सिर्फ वक्त की बर्बादी है। तो ऐसी इच्छाओं को ख़त्म करो मेरे भाई। जितना ज़्यादा आपके अंदर ये इच्छा उठेंगी, आप उतना ज़्यादा परेशान होने वाले हो। ये मेरे भाई शरीर जो है ना हमारा शरीर, ये खोखला है, ये बॉडी खोखली है, ये एक दिन ख़त्म होने वाली है। तो क्यों इस बॉडी को उन चीज़ों में बर्बाद कर रहे हो जिससे आपको कुछ नहीं मिलने वाला? उन कामों में इस चीज़ को लगाओ, अपनी बॉडी को लगाओ, जिससे आपको सिर्फ फ़ायदे मिलेंगे, कामयाबी मिलेगी।
इस तरह के डिज़ायर्स रखकर, फैंटेसी रखकर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। तो आपको बचने के लिए क्या करना है, सुबह उठना है मेरे भाई, meditation करना है, ध्यान लगाना है। सबसे पहले आपको यही करना है, ध्यान लगाओ पंद्रह बीस मिनट तक, फोकस करो अपने गोल के ऊपर, अपना गोल देखो, माइंड में एक फैंटेसी बनाओ कि आपको ये पाना है ज़िंदगी में। देखना आपकी सोच आहिस्ता आहिस्ता बदलने लगेगी। मेरे भाई आपके अंदर जो है ये है नकारात्मक ऊर्जा, अब इसको आपको पॉजिटिव में पॉजिटिविटी में बदलने की ज़रूरत है। और अगर आपको इस ऊर्जा को पॉजिटिविटी में बदलना है तो अपनी दिनचर्या को बदलना पड़ेगा, हर चीज़ को बदलना पड़ेगा, brahmacharya पालन आपको करना पड़ेगा, तब जा आपके आपको सुकून मिलने वाला है। इन चीज़ों से आप दूर हो जाओगे। नकारात्मक ऊर्जा को, नेगेटिविटी को ख़त्म करने का एक ही तरीका है कि अच्छे काम करो, पॉजिटिव चीज़ें करो, तभी आपको इन चीज़ों से छुटकारा मिलेगा। ठीक है मेरे भाई, I hope कि आपको प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया हो मेरे भाई इस वीडियो को देखने के बाद। तो अगर भाई आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना इस वीडियो को। और अगर भाई मेरे चैनल पर नए आओ तो भाई सब्सक्राइब करना मत भूलना, और जो घंटे का आइकन दिख रहा है उस पर क्लिक कर दो ताकि मेरा जो भी वीडियो अपलोड हो वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर भाई किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो comment में बताओ, मैं उस टॉपिक पर वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। और आप भाई आपका कोई भी प्रॉब्लम है या मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हो तो Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, भाई Instagram पे फॉलो मारो, वहाँ आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हो, अपने प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो। और आप हमारे साथ Telegram पर भी ज्वाइन कर सकते हो। तो मिलता है अगली बार।